हेलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे करोंदा का अचार, जो कि खाने में बहुत स्वादिष्ट होता है और इसे हम बहुत ही आसान तरीके से इंस्टेंट बना सकते हैं। तो यहाँ पे हमने 500 ग्राम करौंदा लिया है, जिसे अच्छे से हम धो लेंगे। कोई भी अचार या सब्जी बनाने से पहले इसे अच्छे से धो लेना चाहिए। तो यहाँ पे हमने हाथों से रगड़ते हुए इसे अच्छे से धो लिया है। धोने के बाद इसमें जो ऊपर डंठल होते हैं, नकरू होते हैं इनके, इन्हें हम तोड़ के हटा देंगे सारे करौंदे के। तो देखिए हमने इसे अच्छे से धोते हुए इसके ऊपर के नकरू हटा दिए हैं और इसे अब हम दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे, ताकि कोई भी अगर गंदा रह जाए करौंदा तो उसे हम धो सकें। तोड़ते वक्त इसमें दूध सा निकलता है, जो कि किसी भी घास फूस में चिपक जाता है। तो इसे हम हाथ से अच्छे से धो के निकाल देंगे और इसे किसी जाली में डाल देंगे ताकि इसका पानी अलग हो जाए और उसके बाद हम इसे किसी कपड़े में सुखा देंगे। लंबे समय तक अचार को टिकाने के लिए इसे पहले अच्छे से सुखा लेना पड़ता है। कोई भी चीज़ का अचार बनाओ उससे हमें पानी को अलग कर देना होता है, तभी हमारा अचार लंबे समय तक के लिए टिक सकता है, रह सकता है, वो ख़राब नहीं होगा। तो इन्हें हमने अच्छे से धोते हुए सुखाने के लिए रख दिया है और देखिए थोड़ी देर बाद ही ये सूख चुके हैं। पंखे की हवा में इसे सुखा सकते हैं और धूप में भी इसे सुखा सकते हैं। तो मैंने हवा में छोड़ दिया था, तो देखिए ये सूख चुके हैं और इसे अब हम बर्तन में निकाल लेते हैं। किसी सूखे बर्तन में हम निकालेंगे। तो यहाँ पे सूखा बर्तन हमने ले लिया है। इस सूखे बर्तन में हम सारे करौंदा निकाल लेते हैं ताकि इसका हम अचार बना सकें। तो करौंदा में बहुत ढेर सारा आयरन होता है, विटामिन बी होता है, विटामिन सी होता है, तो ये खाने के लिए बहुत ही हेल्दी है। इसका आप अचार बना के खा सकते हैं, इसका आप चटनी बना के खा सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा खट्टे होते हैं, तो इनको ऐसे ही हम नहीं खा पाते, तो इसका हम अचार बना लेते हैं, जो कि हमारे लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। करौंदा कई कलर के आते हैं, गुलाबी, लाल, सफ़ेद और हरे और ब्राउन कलर के। तो हमारे पास गुलाबी करौंदा है, जो कि अभी बहुत कच्चे हैं, इनमें बीज पूरी तरीके से नहीं बने हैं। अगर करौंदा में बीज पक्के बन चुके हैं तो उन बीजों को हमें निकालना होता है। बीजों से अचार ख़राब हो जाता है। तो हमारे पास बिना बीज वाले ये करौंदा हैं, इनमें बीज नहीं बने हैं, तो इसके हम दो भाग कर लेते हैं। और देखिए हमने यहाँ पे सारे के दो भाग कर लिए हैं। इसके साथ ही हम यहाँ पे लेंगे 10-15 हरी मिर्च है, जो कि तीखी वाली है, वो भी हमने इतने ही बड़े साइज में काट लिया है।
तो चलिए अचार बनाना शुरू कर लेते हैं। पैन को गरम करेंगे, इसमें डालेंगे हम 50 ग्राम सरसों का तेल। इसे अच्छे से गरम कर लेंगे ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो फिर से इसे गुनगुना ठंडा होने तक के लिए रखेंगे। जैसे ही थोड़ा सा गुनगुना तेल रहेगा उसी वक्त हम हाफ टेबल स्पून इसमें डालेंगे खड़ा जीरा और इसे इसमें भूनने देंगे। इसके साथ ही इसमें डालेंगे एक तेज़पात और इसके साथ ही हम इसमें डालेंगे हाफ टेबल स्पून खड़ी राई। राई से भी अचार बहुत अच्छा बनता है, तो राई को भी इसमें तड़कने देंगे। ये तेल अभी गुनगुना है तो ये सारे इसमें भुनते जाएंगे। इसके साथ ही एक चम्मच डालेंगे, एक टेबल स्पून डालेंगे यहाँ पे खड़ी सौंफ, वो भी इसमें डाल देंगे। और क्वार्टर टेबल स्पून डालेंगे अजवाइन के और इसमें क्वार्टर टेबल स्पून डालेंगे हींग का, वो भी इस तेल में हम भूनते जाएंगे। हाफ टेबल स्पून डालेंगे हल्दी पाउडर, एक टेबल स्पून डालेंगे इसमें लाल मिर्च पाउडर। इन मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे। इसके साथ ही हम इसमें डाल देंगे जो हरी मिर्च हमने काट के रखी थी वो इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे तेल के साथ और मसालों के साथ। ये मिर्ची थोड़ी सी भुन जाएगी। उसके बाद जो हमने करौंदा काट के रखा था वो इसमें डाल देंगे। इस तरीके से आप करोंदा का अचार तेल में बना के देखिएगा, स्वाद में बेहतर होता है और लंबे समय तक के लिए ये रहता है, जल्दी से ख़राब नहीं होता है अगर आप सही तरीके से इसे बनाते हैं और सही तरीके से इसे रखते हैं तो। सारे मसालों के साथ इन करौंदा को हम मिला देंगे। मिर्च मसाले और करौंदा अच्छे से मिक्स कर लेंगे। धीमी आंच पे इसे पकाते जाएंगे। इस अचार के अंदर अगर थोड़ा सा भी पानी रह जाता है तो अचार जल्दी ख़राब हो जाता है। तो इसे पकाते हुए इसके अंदर जो भी पानी होगा उसे हमें जला देना है। धीमी आंच पे करेंगे, तेज आंच पे करने से मसाले और अचार जल सकते हैं। तो धीमी आंच पे इसे पकाएंगे ताकि ये करौंदा भी पक जाए और इसके अंदर का पानी भी जल जाए। करौंदा और मिर्च लगभग पक चुके हैं, ये थोड़े सॉफ्ट हो चुके हैं। तो यहाँ पे हम इसमें मिलाएंगे नमक। यहाँ पे हमने डेढ़ टेबल स्पून नमक के मिलाए हैं, ये कि सादा नमक है। इससे अचार में जो भी पानी बचा हुआ होगा वो भी इसमें से निकल जाएगा और ये तेल के साथ अच्छे से अचार मिक्स होगा। थोड़े से हमने इसमें डाले हैं काला जीरा, यानी कि कलौंजी, यानी कि इसे मंगरेला भी कहते हैं। तो इसे हम थोड़ा सा ही इसमें मिक्स करेंगे ताकि ये देखने में अच्छा लगे और अचार में इसका टेस्ट बढ़ जाता है। तो मंगरेला थोड़ा सा ही हम इसमें डाल देंगे और इसे फिर से एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे और एक दो मिनट के लिए और इसे हम पका लेंगे। अब लास्ट में हम इसमें डालेंगे दो चम्मच अचारी मसाला। अचारी मसाला कैसे बनाते हैं इसका भी वीडियो मेरे इस चैनल पे है, तो आप वहाँ पे इसे देख सकते हैं किस तरीके से अचारी मसाला बनता है। तो दो टेबल स्पून अचारी मसाला डाल देने के बाद इसे फिर से एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
इस अचार में अच्छा सा टेस्ट लाने के लिए इसको एक दिन के बाद ही खाइए तो इसमें बहुत अच्छा स्वाद आता है। और अभी आपको तेल और मसाले कम लग रहे होंगे तो जैसे ही इसको 10 से 12 घंटे होंगे उसके बाद इसमें तेल और मसाले दोनों दिखने लग जाएंगे, क्योंकि करौंदे है ना 10 से 12 घंटे के बाद थोड़े से सिकुड़ जाते हैं। हो सके तो अचार बनाने के बाद इसे एक दिन के लिए धूप दिखा दीजिए तो अचार का स्वाद बढ़ जाएगा और इसकी लाइफ भी बढ़ जाएगी। धूप अगर घर में ना भी आती होगी तो आप इसे डब्बे में भर के एक दिन के लिए रख दीजिए, उसके बाद इसको खाइए। तो ये देखिए हमारा बहुत ही अच्छे से अचार बन चुका है। इसे अब हम थोड़ा सा ठंडा कर लेते हैं। अचार को स्टोर करने के लिए किसी भी कांच के साफ सुथरे बर्तन को यूज कीजिए, जिससे कि अचार हमारा लंबे समय तक के लिए रहे। जिसमें भी आप अचार रखें उस बर्तन को ढक्कन से अच्छे से ढक के रखें और जब भी आपको खाना हो तो आप चम्मच का यूज़ कीजिए, हाथों से अचार को ना निकालें। करौंदे का अचार दो तरह से बनता है, एक तो बनता है तेल से, दूसरा बनता है धूप में। धूप में बनाते हैं उसके लिए चार पाँच दिन का टाइम लग जाता है। ये अचार हमारा एक दिन में बन के तैयार हो जाता है। अगर आप तुरंत इसे खाना चाहते हैं तो ये तुरंत भी इसको खा सकते हैं, पर ज़्यादा अच्छे स्वाद के लिए इसे एक दिन के लिए रख दीजिए, उसके बाद आप यूज कीजिए। तो लीजिए दोस्तों, आपका करौंदे का अचार बनके तैयार है। और बताइएगा ज़रूर कैसे बना है ये करौंदे का अचार। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सबको मेरी ओर से नमस्कार। दोस्तों पूरा वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में।